परिचय आज एक धूप वाला दिन है विशाल दिन का आनंद लेने के लिए बगीचे में है अचानक वो एक पुश्प को देखता है और उसे वो पसंद आता है वो उसे लेने के लिए जैसे ही हाथ बढ़ाता है लेकिन तुरंत ही अपने हाथ को पीछे खींच लेता है उसे क्या हुआ? अब चलो थोड़ा पास से देखते हैं जैसे ही उसने पुश्प के तने को छुआ उस पर लगा हुआ कांटा उसे चुप गया तथा संवेदक जो की तवचा के नीचे स्थित होते हैं उद्धी पन का पता लगाते हैं तथा ये उद्धी पन केंद्रिये तंत्र का तंत्र को ले जाया जाता है तथा इसकी अनुक्रिया में कंकाल पेशियां सिकुरती जाती हैं तथा वो अपना हाथ हटा लेता है इसलिए इस मॉड्यूल में हम तंत्र की ये नियंत्रण एवं समन्वय के बारे में जानेंगे उत्यश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे मानव के तंत्र की ये तंत्र को परिभाशित करना तंत्री कोशिका यानी नियूरोन की सनचना तथा कारे का वर्लन करना तंत्री का आवेगों की उत्पत्ती एवं संचरन का वर्लन करना आवेगों के संचरन का वर्लन करना केंद्रिय तंत्री का तंत्र की व्याख्या करना प्रतिवर्थी क्रिया तथा प्रतिवर्थी चाप का वढ़न करना, मानव नेत्र तथा मानव कण की सनचना तथा कारीकी का वढ़न करना. तंत्र की ये तंत्र तंत्र की ये तंत्र शरीर की क्रियाओं को नियंत्रित एवं समन्वईत करता है तंत्र कोशिका यानि नियूरोन तंत्र की ये तंत्र की संदचनात्मक एवं क्रियात्मक की काई होती है ये शरीर के एक भाग से अन्य भागों तक सुचनाओं को ले जाती है। आ कशेरु कियों की तुल्ला में तंत्रिका तंत्र कम विक्सित होता है तथा इन में कुछ तंत्री कोशिकाएं यानी नियूरॉंज ही पाए जाती हैं। मानव का तंत्रिका तंत्र दो भागों में विभाजित होता है। केंद्रिये तंत्रिका तंत्र और परिधिये तंत्रिका तंत्र के अंतरगत मस्तिश्क तथा मेरु रज्जु समलित हैं। परिधिये तंत्रिका तंत्र के अंतरगत कपाल तंत्रिकाएं तथा मेरू तंत्रिकाएं आती हैं. तंत्रिका तंतू दो प्रकार के होते हैं. संवेदी या अभिवाही तंतू एवं चालक या प्रेरक या अपवाही तंतू. समवेदी या अभिवाही तंतू ये तंतू उद्धी पनों को उद्कों या अंगों जैसे समवेदी अंगों से केंद्रिय तंत्र का तंत्र तक ले जाते हैं चालक या प्रेरक या अपवाही तंतू ये तंतू उद्धीपनों को केंद्रिये तंत्रिका तंत्र से उद्धकों या अंगों तक ले जाते हैं परिधिये तंत्रिका तंत्र परिधिये तंत्रिका तंत्र दो भागों में विभाजित होता है काईक तंत्रिका तंत्र तथा स्वायत तंत्रिका तंत्र काईक तंत्रिका तंत्र उद्धी पनों को केंद्रिये तंत्रिका तंत्र से एच्छिक अंगों तक ले जाता है, जबकि स्वायत तंत्रिका तंत्र उद्धी पनों को तंत्रिका तंत्र से अनेच्छिक अंगों जैसे हिर्दय पीश्यों तक ले जाता है स्वायत्य तंत्रिका तंत्र पुना दो भागों यानि अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में वर्गिक्रित किया गया है पर आनुकम्पी भाग कुछ कारियों जैसे हिर्दय दर कम करना, प्यूपिल का निर्माण करना आदी को नियंतरित करता है, जबकि आनुकम्पी भाग इसके विपरीत प्रभाव जैसे हिर्दय दर बढ़ाना आदी दर्शाता है. तंत्री कोशिका नियूरौन तंत्र का तंत्र की संडचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई एक तंत्री कोशिका यानि नियूरौन के तीन मुख्य भाग होते हैं, कोशिका काई दुमराक्षे एवं तंत्रिकाक्ष ये विशेशी क्रित कोशिकाएं सूचनाओं को ग्रेहन तथा उन्हें समवहित करने के लिए उत्तरदाई होती हैं कोशिका काय में कोशिका द्रव्वे और प्रारूपिक कोशिकांग और विशेश दानेदार अंगक निसेल ग्रेनियूल पाए जाते हैं दुम्राक्षे कोशिका काय से प्रवधित होते हैं वे ग्राहियों तथा कई अन्ने तंत्र कोशिकाओं यानि नियूरौनों से तंत्र किये आवेगों को ग्रहन करते हैं तथा इन आवेगों को कोशिका काय की तरफ समवहित करते हैं एक लम्बा तंतु जो की कोशिका काई से आवेगों को दूर ले जाता है, तंत्री काक्ष कहलाता है. प्रतेग तंत्री काक्ष के सिरे पर एक बल्ब सद्रिश सनचना जिसे सिनेप्टी पुटिका कहते हैं पाये जाती है जिस पर निरो ट्रांस्मीटर्स पाये जाते हैं तंत्री कोशिका तीन प्रकारके होते हैं, एक ध्रुविये, दुई ध्रुविये तथा बहु ध्रुविये, इनमें केवल एक यही तंत्री काक्ष उपस्तित होता है, दुई ध्रुविये, एक तंत्री काक्ष एवं एक दुम्राक्ष उपस्तित होता है, बहुत धुरुविये एक तंत्री काक्ष तथा दो या अधिक दुम्राक्षे उपस्तित होते हैं तंत्री काक्ष दो प्रकार के होते हैं आच्छादी एवं आच्छादी तंत्री का तंतू श्वान कोशिका से ढखे रहते हैं जो तंत्रिकाक्ष के चारों और माइलन आवरण बनाती है। माइलन आवरणों के बीच अंतराल पाय जाते हैं, जिन्हें रेनवियर के नोड कहते हैं। जबकि आचद हीन तंत्रिकाक्षों में, तंत्रिकाक्ष के चारों ओर कोई भी माइलन आवरण नहीं पाया जाता है। तंत्रिका आवेगों की उत्पत्ति एवं संचरण एक तंत्रिका आवेग एक संदेश होता है जो की तंत्रिकोशिका की जीव द्रविच हिली में voltage द्वारिये चैनलों द्वारा आयनों के गतिशील होने के कारण, दुम्राक्षियों अथवा तंत्रिकाक्षों के साथ समवहित होता है। विद्धुतिये विभाव के कारण वोल्टेज द्वारिये चैनल खुलते तथा बंध होते हैं, जिससे हम ये निशकर्ष निकालते हैं कि वे उनके चारों तरफ लगने वाले विद्धुतिये आवेश के द्वारा प्रभावित होते हैं. जब तंत्री कोशिका, नियूरोन व्रहमा वस्था में होता है, तो कोशिका के अंदर तथा बाहर आवेश अंतर बना रहता है. सोडियम, पोटेशियम पंप के द्वारा ये आवेश निर्मित होता है, तथा बना रहता है. पंपो सोडियम आयनों को कोशिका के बाहर भेशता है, जबकि पोटेशियम आयनों को कोशिका में प्रवेश कराता है जबकि अन्ड चैनल कुछ पोटेशियम आयनों के प्रवाह को वापस कोशिका में भेजते हैं जहांकि सूडियम आयन खोई हुए धनात्म कावेशों को आसानी से प्रतिस्थापित नहीं कर सकते हैं इसका परिणाम ये है कि कोशिका के बाहर कुल धनात्म कावेश तथा अंदर कुल रिनात्म कावेश होता है कोशिका के अंदर तथा बाहर आवेश में अंतर विराम कला विभाव कहलाता है अब जब कोई उद्धिपन दुम्राक्ष पर जीव द्रवे जिली के साथ छेड़ छाड़ करता है एक कंद्र का उद्धिपन प्रारंब होता है जिससे सोडियम चैनल खुलता है सोडियम आयन कोशिका में बहने लगते हैं तथा वो सिस्थान पर आवेश में अंतर को कम करते हैं यदि आवेश अधिक होता है तो ये अन्ने वोल्टेज दौरिये सोडियम चैनल को इसके पास खोल देता है जैसे ही कोशिका में कई सोडियम आयनों का संचरन होता है तो वो स्थान जिल्ली को विद्रूवी करण बनाता है तथा कोशिका के भीतर कुल धनात्म कावेश तथा कोशिका के बाहर कुल रनात्म कावेश पाया जाता है ये पडोसी वोल्टेज द्वारिये सोडियम चैनलों को भी प्रभावित करता है, तथा ये उन्हें खोलता है एवं विद्रूवी करण जिल्ली के साथ आगे बढ़ता है क्रियात्मक विभाव के पीछे बदलाव विराम कला चिल्ली विभाव को पुना इस्थापित करते हैं वोल्टेज द्वारिये पोटेशियम चैनल बंध हो जाते हैं, जिसके कारण कोशिका से बाहर की तरफ पोटेशियम आइनों का एक तेज प्रभा होने लगता है जिससे कोशिका की भीतर पुना रणात्म कावेश तथा कोशिका की बाहर पुना धनात्म कावेश उत्पन्न हो जाता है सोडियम पोटेशियम पंप विराम कला चिल्ली विभाव को पुना इस्थापित करता है तथा कोशिका की भीतर तथा बाहर सोटियम एवं पोटेशियम आयनों की सही सांद्रता को पुना निर्मेत करता है आवेगों का संचरण दो तंत्री कोशिकाओं यानि निर्मेत के मध्धे एक संकेत को संचारित करने के लिए एक वैद्धित्य उद्धिपन एक सिनेप्स के उपर समवहित होना चाहिए सिनेप्स एक संदी है जिसके द्वारा एक उद्धिपन एक तंत्री काक्ष सिरे से एक तंत्री कोशिका यानि नियूरोन तक जाता है ये पूर्व सिनेप्टिक तथा पश्च सिनेप्टिक तंत्री कोशिका द्वारा बना होता है जैसे ही क्रियात्मक विभाव नीचे तंत्री काक्ष की तरफ जाता है तथा ये तंत्री काक्ष सिरे तक पहुँचता है केल्शियम चैनल खुल जाते हैं जिससे केल्शियम आयन तंत्री कोशिका में चले जाते हैं इसके बाद तंत्री कोशिका यानि नियूरॉन नियूरो ट्रांस्मीटर्स का निर्माड करता है तथा पुठिकाओं में उन्हें संचित करता है जैसे ही केल्शियम पुठिकाओं से बंध जाता है पुठिकाओं नियूरो ट्रांस्मीटर को पूर्व सिनेप्टिक जिल्ली की तरफ ले जाती है जब पुठिकाएं तंत्रिकाक्ष सिराजिली के संपर्क में आती हैं तो नियूरो ट्रांस्मीटर सिनेप्टिक दरार में तयाग दिया जाता है। उपस्तित ग्रहीों से बंद जाता है। पश्च सिनेप्टिक दंत्रिकोषिका यानि नियूरों पर पाए जाने वाले ग्रहीों को सक्रिय कर देता है, तथा फिर ग्रही सोडियम आइनों को सुसाधे विसरण द्वारा दंत्रिकोषिका में प्रभेश करने देते हैं, जिससे पश्चे सिनेप्टिक तंत्री कोशिका में एक क्रियाद्मक विभाव उत्पन हो जाता है। निश्कासित निउरो ट्रांस्मीटर्स सिनेप्टिक दरार में वापस विश्रित हो जाते हैं तथा पुठिकाएं कुछ निउरो ट्रांस्मीटर्स को पुना चक्रन करती हैं केंद्रिय तंत्र का तंत्र केंद्रिये तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र का एक प्रसारण तंत्र है ये कपालिये गोहा में स्थित होता है इसमें संयोजी उतक जिल्लियों की तीन परत होती है बाहे परत, डूरामेटर, आंतरिक परत, एरेकनॉइट तथा आंतरिक परत, पायामेटर होती है पाया मैटर तथा एरिकनौइट के मद्ध के स्थान में मस्तिश्क मेरू द्रव्य भरा होता है। मानव मस्तिश्क को तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। अगर मस्तिश्क, मद्धे मस्तिश्क एवं पश्चे मस्तिश्क अगर मस्तिश्क अग्रमस्टिश्क मानव मस्टिश्क का सबसे अग्र तथा मुख्य भाग है ये सेरिब्रम थेलमस तथा हाइपो थेलमस से बना होता है प्रामस्टिश्क बलकुट अग्रमस्टिश्क की पतली बाहिपरत बनाती है जिसे प्रामस्टिश्क यानि सेरिब्रम कहते हैं जिसे प्रामस्तिश्क दो भागों में बाई तथा दाई तरफ विभक्त होता है जिसे प्रामस्तिश्क गोलार्द कहते हैं प्रामस्तिश्क बलकुट प्रामस्तिश्क को ढखता है। प्रामस्तिश्क बलकुट के नीचे स्थित होता है। इसके ठीक नीचे एक मटर के आकार वाली सनचना उपस्तित होती है। जिसे हाइपो थेलमस कहते हैं। ये शरीर के अनेक मुख्य कारियों जैसे भूक, प्यास, तरल संद्रता, शरीर के ताप और जनन प्रक्रियादी को नियंतरित करने में सहयक है। लिम्बिक तंत्र परस पर जुड़ी हुई सनचनाओं का एक समू है, जो की एमिगडाला, हिपो केंपस, थेलमस तथा हाइपो थेलमस के भागों से मिलकर बना होता है। मध्य मस्तिश्क मध्य मस्तिश्क पश्च मस्तिश्क के ऊपर इस्थित होता है, इसमें तंत्र का मार्ग पाया जाता है, जो की अगर मस्तिश्क से जुड़ा होता है। मद्धे मस्तिश्क नेत्र पेशियों की स्वाता गतियों में एक महत्पून भूमी का निभाता है। मद्धे मस्तिश्क के भाग मस्तिश्क स्तंभ का निर्माण करते हैं। Reticular nirmarn तंत्री कोशिका का जाल होता है, जोकी पश्च मस्तिष्क से निकलता है। मध्य मस्तिष्क से होता हुआ प्र्मस्तिष्क में थेलेमस तक गुज़रता है। ये ध्यान, सजक्ता तथा लेंगिक उत्तेजना को नियंतरित करने में महत्पूर्ण भूमी का निभाता है। मध्यांश तथा पोस में समवेदी तंत्री कोशिकाएं यानि नियूरौन्स पाय जाती हैं, जो की सूचनाओं को मेरू रज्जु से अग्र मस्तिश्क तक समवहित करते हैं। मध्यांश जीवन के दैनिक कारियों जैसे हिर्दय स्पंदन तथा श्वसन को नियंतरित करता है। पोन्स निद्रा तथा जागने की दशा को नियंतरित करता है। मस्तिश्क स्तंभ मेरी रज्जु को मस्तिश्क के उच्च क्षेत्रों से जोड़ता है। प्रतिवर्ती क्रिया तथा प्रतिवर्ती चाप प्रतिवर्ती क्रिया तंत्रिका तंत्र द्वारा एक उद्धिपन के प्रती एक त्वरित प्रतिक्रिया होती है। मानव में किसी गर्म वस्तू को छूने पर हाथ को जटके से हटा लेना प्रतिवर्ति क्रिया का एक उधारण है जब घुटने के ठीक नीचे गंडरा पर आगहात होने पर टांगों का सीधा होना इसका एक अन्य उधारण है चलो अब प्रतिवर्ति चाप का विस्तार से परिक्षन करते हैं पहले त्वचा के विशेशिक्रित समवेदी तंतू दर्थवाले उद्धिपन का पता लगाते हैं तथा इस सूचना को मेरू रज्जू में तंत्रिका कोशिकाओं को भेशते हैं ये सूचना एकल समवेदी तंत्रिक कोशिका द्वारा ग्रहन की जाती है समवेदी तंतू मेरू रज्जू तथा मेरू रज्जू के अंदर अन्ताह तंत्रिका कोशिका यानि निरौन के उपर सिनेप्स में प्रवेश करते हैं ये अन्ताह तंत्रिक कोशिका यानि निरौन चालक निरौनों के उपर सिनेप्स को भेशते हैं जिससे कंकालिये कोशिकाओं नियंत्रित होती हैं भुजा में सामने की तरह विस्थित लचीली कोशिकाओं संकुचन के लिए निर्देशित करती हैं जबकि भुजा में पीछे की तरह विस्थित बाहे पेशियां शिथिलन के लिए निर्देशित करती हैं। एक जोड़ी नेत्र खोपडी में इस्थित अस्थी गर्दिक जिसे नेत्र कोटर कहते हैं, इन में इस्थित होते हैं। नेत्र के भाग मानव नेत्र की भित्ती तीन पर्तों से मिलकर बनी होती है। बहरी परत घने संयूजी उतक जिसे स्कलेरा यानि श्वेद पटल कहते हैं तथा कौर्णिया की बनी होती हैं। जिसके द्वारा प्रकाश नेत्र के भीतर प्रवेश करता है। मद्धे परत तीन भागों से मिलकर बनी होती है। कौराइट, पक्षमापकाय तथा आईरिस। कौराइट मद्धे परत का सबसे बड़ा भाग होता है। पक्षमापकाय में चिकने पेशी तंतू पाई जाते हैं। जोकी लेंस की आकृती को नियंत्रित करते हैं तथा आने वाले प्रकाश पर फोकस करने में हमें सहायता देते हैं। आईरिस नेत्र का रंगीन भाग है, जोकी कौर्णिया द्वारा द्रिश्य होता है। आईरिस में एक गहरा चिद्र पाया जाता है, जिसे प्यूपिल कहते हैं। ये प्रकाश को नेत्र में प्रवेश करने देता है। आईरिस की चिकनी पेशी प्यूपिल के व्यास को नियंत्रित करती है। नेत्र की सबसे आंत्रिक परत रेटिना कहलाती है। रेटिना पर पाए जाने वाले प्रकाश ग्राहियों के दो प्रकार शलाका तथा शंकू है. शलाका कम प्रकाश के लिए संवेदी होते हैं, जबकि शंकू केवल तेज प्रकाश में कारे करते हैं. रेटिना में गुच्छिका, कोशिका का तंतरिकाक्ष, नेदर के पीछे एकर द्रिख तंतरिका का निर्मान करते हैं. इस क्षेत्र में कोई भी प्रकाश क्राही उपस्थित नहीं होता है ये प्रकाश के प्रती असमवेदन शील होता है अता इसे अंध बिंदू कहते हैं रेटिना के मेक्यूला में एक छोटा गर्थिस्थित होता है जिसे फोविया कहते हैं ये फोविया पर उपस्थित लगभग सभी शंकों को स्पष्ट द्रिष्टी प्रधान करता है कॉर्डिया और लेंस के बीच की दूरी को एक्वस चेंबर यानि जलिय कोष्ट कहते हैं जिसमें पतला जलिय द्रव नेत्रोद होता है लेंस और रेटिना के बीच के रिक्तिस्थान को कचाप यानि द्रव कोष्ट कहते हैं और ये पारदर्शी द्रव कचाप द्रव कहलाता है देखने की प्रक्रिया प्रकाश किसी वस्तु से परवर्तित होकर कौर्णिया तथा लेंस के द्वारा नेत्र में प्रवेश करता है तथा फिर प्रकाश रेटिना पर फूकस होता है तथा शलाका तथा शंकूँ में क्रियात्मक विभाव उत्पन करता है नेत्र में प्रकाश वर्णक पाए जाते हैं, जो की ओपसिन तथा रेटिनल से बने होते हैं प्रकाश ओपसिन की सनचना को परिवर्थित कर देता है, जिसके कारण जिल्ली की पारिक गम्मेता भी परिवर्थित हो जाती है इसके परिणाम सरूप विभवांतर प्रकाश ग्राही कोशिका में संचरित होती है तथा एक संकेत की उत्पत्ती होती है जो की गुच्छिका कोशिकाओं में दुई धुरुविय कोशिकाओं द्वारा सक्रिय कोशिका विभव उत्पन्न करता है इन सक्रिये विभव के आवेगों को द्रिक तंत्री का द्वारा मस्तिश्क के दृष्टी वलकुट चत्र में भेजा जाता है वलकुट में आवेगों का विशलेशन होता है तथा रेटिना पर छवी का निर्मान होता है कर्ण मानव कर्ण एक विशिस टंग है ये दो समवेदी क्रियाई करते हैं सुनना और शरीर का संतुलन बनाना कर्ण की शरीर क्रिया विक्यान कर्ण को तीन भागों में विभग्त किया जा सकता है बाहे कर्ण, मद्धे कर्ण और अंताह कर्ण बाहे कर्ण बाहे कर्ण उपास्थी की एक अनियमित आकार के टुकडे को ढखने वाली त्वाचा पित्रा तथा कर्ण पाली से मिलकर बना होता है बाहे कन में एक छोटी ट्यूब बाहे श्रमन गोहा भी पाई जाती है जोकी ध्वनी तरंगों को मध्धे कन तक संचारित करती है बाहे श्रमन गोहा त्वचाद्वारा आस्तरित होती है जिसमें स्वेद ग्रंथियां पाई जाती है जो की कण मोम का निर्मान करती हैं कण मोम में बाहे कण भसे होते हैं तथा इसमें एक प्रकृतिक प्रति जैविक पदार्थ पाया जाता है जो की कण संक्रमन को कम करने में सहायता करता है मद्धे कण मद्धे कण कपाल के भीतर इस्थित होता है कन पटह, जिल्ली, मद्धे श्रवन गोहा को बाहे श्रवन गोहा से भिन्न करती है मद्धे कन तीन अस्थिकाओं से बना होता है जिन्हें मेलियस, इंकस और स्टेपीस कहते है स्टेपीस कोलकिया की अंडाकार खिड़की से जुड़ी होती है यूस्टे कियन नलिका, मद्धे कन गोहा को फैरिक्स से जोड़ती है यूस्टे कियन नलिका कन पटह के दून और दाब को समान रखती है कन की शरीर क्रिया, विक्यान, अंताकरण, द्रव से भरा अंताकरण, लेबरित कहलाता है जो की अस्थिल और जिली नुमा लेबरित से बना होता है अस्थिल लेबरित वहिकाओं की एक श्रिंखला होती है इन वहिकाओं के भीतर जिली नुमा लेबरित होता है जो की परिलसी का द्रव से घिरा रहता है किन्तु जिली नुमा लेबरिंध एंडोलिम्फ नामक द्रव से भरा रहता है अईस्थिल लेबरिंध के तीन मुख्य भाग होते हैं कोकलिया, अर्ध चंद्रकार नलिकाएं तथा वेस्ट ब्यूली जोकी कोलिकलिया तथा अर्ध चंद्रकार नलिकाओं को जोड़ती है कोल किलिया में राइजनर्स तथा बैसलर जिली पाई जाती है स्टेपीज के पीछे अंडाकार खिड़की पाई जाती है तथा अंताहकण में बाहर की तरफ निकली हुई गोल खिड़की उपस्थित होती है और्गन ओफ कार टाई आधारिय जिली के स्केला मीडिया पर इस्थित होता है जिसमें पाई जाने वाली रोम कोशिकाएं श्रवन ग्राही के रूप में कारे करती है रोम कोशिकाओं का आधारिय भाग अभिवाही तंत्रिका तंतु के निकट संपर्क में होता है रोम कोशिकाओं की शरंखला के ऊपर पतली लचीली टेक्टोरियल जिल्ली होती है Vestibular तंत्र तीन अर्ध चंद्रकार नलिकाओं और Organ of Autolith से बना होता है प्रतियक अर्ध चंद्रकार नलिका एक दूसरे से समकोंड पर भिन्न तल परिस्थित होती है जिल्ली नुमा नलिकाएं आइस्थल नलिकाओं के परिलजिका द्रव में डूपी रहती है नलिका का फूला हुआ आधार भाग एम्पुला होता है जिसमें एक उभार निकलता है जिसे क्रिस्टा एम्पुलेरिस कहते है प्रतिक क्रिस्टा में रूम कोशिकाएं होती हैं लगुकोश और यूट्रिकल में उभार नुमा सनरचना मैक्यूला होता है श्रवन की क्रिया ध्वनी तरंगे बाहे कंड द्वारा प्रवेश करती हैं तता कंड पटे तक पहुँशती हैं ध्वनी तरंगों के प्रतिक्रिया में कंड पटे में कंपन होता है और ये कंपन कंड अस्थिकाओं यानि मैलियस, इंकस और स्टेपीस से होते हुए गुलाकार खिड़की तक पहुँशते हैं गोलाकार खिड़की से कमपन कोकलिया में भरे द्रफ तक पहुँशते हैं जहां वे लिम्फ में तरंगे उत्पन्न करते हैं लिम्फ की तरंगे आधार कला में हलचल उत्तेजित करती हैं आधारिय जिली में गती से रूम कोशिकाएं मुड़ती हैं और टेक्टोरियल जिली पर दबाव डालती हैं फल्चरूप संगठित अभिवाही नियूरॉंस में तंत्रिका आवेग उत्पन्न होते हैं ये आवेग अभिवाही तंतुओं द्वारा श्रवन तंत्रिका से होते हुए मस्तिश्क के श्रवन वलकुट तक भीजे जाते हैं जहां आवेगों का विशलेशन कर ध्वनी को पहचाना जाता है क्या आप जानते हैं? मैलियस, इंकस तथा स्टेपीस मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थियां होती हैं तथा जन्म के समय ही ये पूर्ण आकार की होती हैं टेम्पोरल अस्थि शरीर की सबसे घनी अस्थि होती है मानव नेत्र प्रतेग घंटे में 36,000 बिट्स सूजनाओं की प्रक्रिया कर सकते हैं सारांश आये हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं तंत्रिका तंत्र शरीर की क्रियाओं का नियंत्रन एवं समन्वयन करता है मानव तंत्रिका तंत्र दो भागों केंद्रिये तथा परिधिये तंत्रिका तंत्र से मिलकर बना होता है केंद्रिये तंत्रिका तंत्र को मस्तिश्क तथा मेरु रज्जु में विभाजित किया जा सकता है जबकि परीधिये तंत्रिका तंत्र को काईक तंत्रिका तंत्र तथा स्वायत तंत्रिका तंत्र में विभाजित किया जा सकता है तंत्री कोशिका यानि नियूरोन के मुख्य भाग तंत्रिका काई, दुम्राक्ष तथा तंत्रिकाक्ष हैं तंत्री का आवेक एक संधेश होता है जो की तंत्री कोशिका के दुम्राक्षियों एवं तंत्री काक्षियों के साथ संचरण करता है दो तंध्री कोशिकाओं के मध्धे एक संदीश के संचरण के लिए सिनेप्स के उपर एक वैद्धुतिय आवेक का संचरण अवश्य होना चाहिए मानव मस्थिश्क को अगर मस्थिश्क, मध्धे मस्थिश्क एवं पश्चे मस्थिश्क में विभाजित किया जा सकता है मस्तिश्क का सबसे अगरभाग होता है। ये सेहरी प्रम, थेलमस तथा हाइपो थेलमस से बना होता है। पश्चे मस्तिश्क, पूंस, अनुमस्तिश्क और मध्यांश यानि मेट्यूला, ओबलुगेंटा का बना होता है। प्रतिवर्थी क्रिया, तंत्रिका तंत्र द्वारा, एक उद्धीपन के प्रती, एक द्वरित प्रतिक्रिया होती है। मानवनेत्र तथा मानवकर्ण सम्वेदी अंग होते हैं।